हेलो फ्रेंड्स, हेलो डियर स्टुडेंट्स, असारजी अकेडमी के यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज मैं आप सभी को बताऊंगा एरेगुलर वर्प्स के बारे में, वाटर एरेगुलर वर्प्स, देखें, एरेगुलर सही आपको यह पता चल लाओग कि जो रेगुलर नहीं है, यानि कि जैसे कि हमारे एराइज हो गए, ठीक, एराइज आपका अबेक हो गया, बी हो गया, रन हो गया, जंप हो गया, यह हमारे रेगुलर वर्प्स होती है, ठीक है, लेकिन इसके अलावा भी अगर हमें यूज करना पड़ता है, ठीक है, जैसे आपने पढ़ाई होगा, या नहीं पढ़ाई तो पढ़िए, वर्प की फैस्ट फार्म, सेकेंड फार्म, थर्ड फार्म के रूप में चलते हैं, ठीक है, तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं, वाटर एरेगुलर वर्प्स, तो एरेगुलर वर्प्स, एरेगुलर वर्प्स, एसी वर्प्स होती हैं, जिन में ऐसा नहीं है कि केवल एडी की फार्म में ही वर्प आएं, एडी के फार्म में ही एरेगुलर वर्प्स राइट की जाएं, ऐसा नहीं होता है, कुछ वर्प्स ऐसे होती हैं, जैसे लाफ, लाफ मीन आप जानते ही है, लाफ मीन होता है, हशना, और जब हम इसकी वर्प्स की सेकेंड फार्म राइट करेंगे, तो क्या हो जाती ह लाफट ऐसे ही सेम थर्ड फॉर्म भी इसकी लाफट होती है तो आप इसमें देख पा रहोंगे कि इसमें आपको एडी फॉर्म दिख रही है ठीक है देकिन यहां पर फील दिया है कि फील का मतलब महसूस करना लेकिन इसकी जो सेकेंड फॉर्म होगे उसमें इडी नहीं लगेगी क्या होगी फैल्ट आप यहां पर देख पा रहोंगे कि इडी नहीं है तो आप आपको इरेगुलर और रेगुलर वर्फ के बारे में डिफरेंस पता चल गया होगा ठीक है अब हम लोग बात करेंगी आज आप सब मेरे साल लंग केजिए इरेगुलर वर्फ ठीक है लेट्स बिगिन लेट्स स्टार्ट चलिए स्टार्ट करते हैं लोग ठीक सबसे पहली वर्फ हमारी एराइज एराइज मीन होता है जागना ठीक और इसकी जो सेकंड फॉर्म होती है वो होती है इरोज और थार्ड फॉर्म जो ओती है हो ओती है आपकी एराइजें डियर पहेर ऐसे ही सेकंड पहुर्प अवएक अवयक मीन भी होता है जागना और इसकी जो धर्ट फॉर्म होती है वो आपकी ओती है अवोग ठीक और 3rd form जो होती है वह आपकी होती है और also utilizz movement ऐसे आ आह औले बद्विवर्व मेद्विवर्व आपने पड़ी एजStr एम एड ठीक हैं और जो पर जो अच्छंत पार में होती है इसमार की या ब़ी वव और टी तो वह आपकी होती है व्याश्य वर और जो इसकी थर्ड फर्म होती है वो होती है बीर अब बीर कमीन होता है आपका सेहन करना या जन्म देना ठीक बीर कमीनलब सेहन करना या जन्म देना तो इसकी जो सेकेंड फर्म होती है वो होती है आपकी बार और थर्ड फर्म बार क्लियर फिर आपकी फिप्ट नंबर फिप्ट नंबर है बीट बीट मीन क्या होता है बीटना तो इसकी सेकेंड फर्म भी क्या होगी बीट और थर्ड फर्म जो होगी वो आपकी होगी बीटन लिए भी बीटने फिर फिर बीकम बीकम मीन क्या होता है होना बीकम बीकम बीकेंड फिर से आपका बीकम become की first form become become mean होना second form became और third form become ठीक फिर be fall be fall mean क्या होता है कि आ पढ़ना be fell be fell be begin mean क्या होता है शुरू करना और इसकी second form होती है began और इसकी third form होती है be gun began bend bend mean क्या होता है जुकना इसकी जब second form होती है वो क्या bent और third form भी क्या होती है bent फिर आपकी ten number होती है ten number है bet bet mean और इसकी जो आपकी second form है वो bet और bet और इसकी जो third form है वो भी बिलकुल बिलकुल यानि जो यहां पर विटन है वो यहां पर गी होगा clear 11 नमबर है आपका बिड bid mean होता है बोली लगाना ठीक और इसकी जो second form होती है वो भी बिड होती है और third form भी आपकी बिड होती है ठीक है इसके अलावा इसकी इसके अलावा बिड बिड की second form बिड भी होती है और बिडन भी होती है clear bind mean क्या होता है बांधना इसकी जो second form होती है वो आपकी bound ठीक और bind mean ठीक है third form भी आपकी bound ही होती है इसकी bite mean bite mean होता है काटना bite bit bit ठीक bleed mean होता है रक्त बहना या बहना जग्त का बहना या ठीक है bit का में होता है जग्त का बहना ठीक है इसकी second form blood और इसकी third form भी blood होती है ठीक blow mean होता है आपका बहना ब्लू में आपका क्या होता है बहना जैसे हवा का बहना ठीक तो blue second form इसकी होती है blue और third form होती है आपकी blow break mean क्या होता है तोड़ना अत्वा तोड़ना second form क्या होती है इसकी बी आरो के ही broke बी आरो के इन broken break mean क्या होता है पालन portion करना और इसकी second form जो होती है वो bread और third form भी आपकी क्या होती है bread bring mean क्या होता है lana इसकी second form होती है क्या होती है brought bring brought bring brought brought और जो इसकी third form होती है वो भी आपकी brought ही होती है broadcast आपने newspaper में पढ़ा होगा broadcast broadcasting या movie में देखा हो सुनो broadcast mean होता है किसी चीज को प्रसारित करना ठीक है किसी चीज को प्रसारित करना जैसे movie बगेरा बनती है तो उसे all over world में कैसे पहुचाना है लोगों तक या इंडिया में कोई movie रिलीज होती है तो इंडिया में लोगों तक कैसे पहुचाना है यह सारा काम कौन करता है broadcasting team ठीक है broadcast mean होता है प्रसारित करना इसकी जो second form होती है वो आपकी इसकी जो second form होती है वो broadcast होती है और इसकी third form भी क्या होती है बिल्ड मीन क्या होता है बनाना तो क्या होता है बिल्ट second form होती है वी यू आई एल टी बिल्ट बिल्ट मने बनाना जैसे बिल्डिंग का बना वगहरा वगहरा बिल्ट हो इसका भी बिल्ट ही है वी यू आई एल टी ठीक बर्ण मीन क्या होता है जलना या जलाना ठीक इसके अलावा इसको इडी की फॉर्म में भी राइट किया जा सकता है बर्ण ठीक है बर्ण मीन जलना और इसकी सेकंड फॉर्म बर्ण भी होती है इडी की फॉर्म में और थर्ड फॉर्म भी इसकी बर्ण होती है ठीक है इसके बाद आपका आता है बर्ण बर्स्ट बर्स्ट मीन होता है आपका फटना बर्स्ट मीन होता है फटना ठीक तो बर्स्ट बर्स्ट का जो होता है वो शेम ही होता है परस्ट ठीक है वर्ष बर्ष में कोई चैंजमिंट नहीं आता। बर्ष के बर्ष बिए और एसटी बर्ष बर्ष यानि बर्ष की शेकंग फार्म भी बर्ष रोती है। और थर्ड फांदी बर्स्ट होती है फिर आपका होता है बस्ट बस्ट मीन चापा मानना बस्ट मीन चापा मानना ठीक चापा मानना मतलब समझते हैं जैसे आएकर ने चापा मार दिया ठीक तो इसकी जो सेकेंड फांड होती है बस्ट और थर्ड फांड भी बस्ट होती है ठीक अब एडी के फांड में इसको क्या लिख सकते हैं हुआ है बस्टेड अबस्टेड टिक अब तक भाई मीन क्या होता है खरीतना वाई की अब बाई की जो आपकी सेकेंड फॉर्म होती है वो होती है आपकी बाट और थर्ड फॉर्म जो होती है वो भी क्या होती है बाट कास्ट कास्ट मीन क्या होता है चैन करना ठीक इसकी सेकेंड फॉर्म जो होती है वो भी कास्ट होती है और थर्ड फॉर्म जो होती है वो भी आपकी क आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करें ठीक है और अगर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले कि में स्थान ते प्लीज कि विदिए जाइए और बाइ जागर जाएं ते चैनल को सब्सक्राइब करें जाएं ते लूं